हमें एंगल का फॉर्मूला नहीं एप्लीकेबल करना होता है, clock में हमें आंसर निकालना है, तो हम लोग निकालेंगे जब भी हमें क्वेश्चन में एंगल और एंगल निकालने के लिए घंटे और मिनट का रेशियो अगर वन बाई फोर दिया जाएगा तो क्या करेंगे, घंटे का और मिनट का रेशियो यानी कि अनुपात एक बटे चार आएगा, एक रेशियो चार, एक रेशियो चार होगा। तब क्या करना होता है पता है, तब थीटा निकालने के लिए, एंगल निकालने के लिए हमेशा मिनट का दुगना कर देते हैं, मिनट का डबल कर देते हैं, मिनट का डबल, जो भी मिनट दिया गया हो उसका डबल दुगना कर देते हैं। और जब रेशियो क्या होना चाहिए, एक बटे चार का रेशियो होना चाहिए, तब हम मिनट का डबल कर देते हैं। जैसे कि देखते हैं, जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पे एक बटे चार का रेशियो होना चाहिए, ठीक है। जैसे सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा वो आप लोगों को बताना है, ठीक है। सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर, है ना। पांच बजकर बीस मिनट पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक, आया बात समझ में। छह बजकर चौबीस मिनट पर कितने डिग्री का एंगल बनाना पड़ेगा वो भी बताइए आप लोग, है ना, ठीक है। निकाल के बता दो जल्दी से इसमें, ठीक है। आठ बजकर बत्तीस मिनट पर कितने डिग्री का बनेगा, रेशियो चेक कर लेना पहले आप लोग, रेशियो चेक करके तब लगाना ट्रिक जो मैंने बताई हुई है, सारे बताने सारे। हाँ, तेरह बावन पर भी सेम होगा, सेम ट्रिक लगेगा। तेरह बज के बावन मिनट का भी सेम ट्रिक लगेगा, बिल्कुल सेम लगेगा। तेरह बज के बावन मिनट का भी सेम ट्रिक लगेगा, सेम लगेगा, एकदम सेम। चलिए बन गया। बताओ, डबल करते जाओ यार एंगल। हमने देखा सात चौक अट्ठाईस होते हैं, पांच चौके बीस होते हैं, छह चौक चौबीस होते हैं, आठ चौके बत्तीस होते हैं। एक बटे चार का रेशियो था, डबल डबल करते जाइए, ठीक है। यहाँ पे फोर्टी डिग्री आया, यहाँ पे अड़तालीस डिग्री बन गया, डबल कर दिया, मिनट का डबल, जो मिनट दिया गया है, एक मिनट लिख दूं वरना पता नहीं फिर तुम लोग कंफ्यूज हो जाते हो ना, ठीक है। यहाँ पे बीस का दुगना करना पड़ेगा, यानी चालीस डिग्री का कोण बन रहा होगा। यहाँ पे चौबीस का डबल करना पड़ेगा, यानी कि अड़तालीस डिग्री का कोण बन रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे बत्तीस का दुगना करोगे, यानी कि चौसठ डिग्री का कोण बनेगा आठ बजकर बत्तीस मिनट पर, साढ़े आठ पर, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप अट्ठाईस का दुगना करेंगे, ठीक है, तो आपके पास छप्पन डिग्री का कोण यहाँ पे बन जाएगा। बताइए तीनों के तीनों आप लोगों को जो मैंने ट्रिक्स कराया है क्लियर हो गया। वन बाई फाइव का रेशियो हो तब मिनट का आधा करते हैं, रेशियो अगर वन बाई फाइव का हो, वन बाई सिक्स का हो, तब हम लोग क्या कर देते हैं, मिनट का हाफ कर देते हैं, मिनट का आधा कर देते हैं, ये रेशियो अगर हमें दिए गए हैं। और वन बाई फोर के लिए मिनट का डबल कर देते हैं, ठीक है। क्लियर हो गए सारे तीनों के तीनों। बाकी तो एंगल का फॉर्मूला पता ही है ना आप लोगों को, एंगल का फॉर्मूला भी तो लगा सकते हो, ठीक है। एंगल बराबर one by two sixty into hour minus के इलेवन इंटू मिनट्स, ठीक है। क्लियर है ये चीज, बताइए।
नहीं, इस तरह से साठ याद नहीं करने पड़ेंगे, इतने ही याद करने हैं, कोई जरूरत नहीं है याद करने के लिए, आप एंगल का फॉर्मूला लगा लो, बस इस एक फॉर्मूले को याद रखो, पूरा चैप्टर इसी से करो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने सिर्फ उन लोगों को बताया है जिनको ट्रिक्स लगाने का है या ट्रिक्स की जरूरत पड़ती है। आप इस एक फॉर्मूले को याद रखिए, यहाँ पर आप घंटे की वैल्यू पुट कर दो, वहां पे मिनट की वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। फिर आपको बहुत सारी ट्रिक्स याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।